रूस ने 2022 के आक्रमण के बाद से यूक्रेन पर जवाबी हमला करते हुए अपने दक्षिणी अस्त्राखान क्षेत्र से एक अंतरमहाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल दागी है। इस हमले की पुष्टि खुद यूक्रेन ने की है। यूक्रेनी वायुसेना ने गुरुवार को कहा कि मिसाइल को गुरुवार सुबह देश के मध्य पूर्व में ड्निप्रो शहर को निशाना बनाकर दागा गया। रूसी हमले ने मध्य पूर्वी शहर ड्निप्रो में उद्यमों और महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया। यूक्रेनी वायुसेना के बयान से ये साफ नहीं है कि अंतरमहाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल ने किसको निशाना बनाया और क्या इससे कोई नुकसान हुआ। हालांकि पश्चिमी देशों ने कहा है कि जिस मिसाइल से यूक्रेन पर हमला हुआ वो ICBM नहीं थी। ये पहली बार है जब रूस ने युद्ध के दौरान इतनी शक्तिशाली लंबी दूरी की मिसाइल का इस्तेमाल किया है। ये हमला यूक्रेन द्वारा युद्ध के बाद पहली बार रूस के अंदर लक्ष्यों पर ब्रिटिश फ्रांसीसी निर्मित स्टॉर्म शैडो मिसाइलों को दागने के एक दिन बाद हुआ है। मॉस्को ने महीनों पहले चेतावनी दी थी कि इस तरह के हमले को एक बड़ी वृद्धि के रूप में देखा जाएगा। 19 नवंबर को रूस के यूक्रेन पर आक्रमण को 1000 दिन पूरे हुए थे, लेकिन संघर्ष के कम होने के कोई संकेत नहीं है। रूस ने यूक्रेन पर एक इंटरकॉन्टिनेंटल यानी अंतरमहाद्वीपीय मिसाइल दागी है। यूक्रेन ने दावा किया है कि युद्ध में पहली बार रूस ने इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइलों से हमला किया है। इस मिसाइल की रेंज 5800 किमी है। यूक्रेन की वायुसेना ने इस हमले की पुष्टि की है। इस मिसाइल के अलावा किंजल हाइपरसोनिक और केएच 101 क्रूज मिसाइलों से भी हमला किया गया है। रूस ने बीती रात यूक्रेनी शहर निप्रो को निशाना बनाया है। यूक्रेन की वायुसेना ने बृहस्पतिवार को टेलीग्राम पर एक बयान में कहा गया कि रूस के अस्त्रखान क्षेत्र से यह मिसाइल दागी गई है। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने यूक्रेन को अमेरिका निर्मित लंबी दूरी की मिसाइलों के उपयोग को हरी झंडी दी थी। इसके बाद यूक्रेन ने रूस पर मिसाइलें दागी थी। माना जा रहा है यूक्रेन के हमले का रूस ने जवाब दिया है। रूस ने न केवल अपने सैन्य अड्डों को मजबूत किया है, बल्कि अब वो ICBM जैसी परमाणु सक्षम मिसाइलों का उपयोग कर अपनी शक्ति और प्रभाव को दिखाने की कोशिश कर रहा है। इस लॉन्च ने विश्व स्तर पर न्यूक्लियर वॉर की आशंका को बढ़ा दिया है। विशेषज्ञों का मानना है कि इस तरह के फैसले अंतर्राष्ट्रीय शांति को सीधे तौर पर प्रभावित कर सकते हैं। हालांकि संयुक्त राष्ट्र और अन्य वैश्विक संस्थाओं ने इस स्थिति पर गहरी चिंता जाहिर की है। अमेरिका, ब्रिटेन और अन्य नाटो सदस्य देश इस मामले पर पूरी तरह से नजर रख रहे हैं। रूस ने यूक्रेन से लड़ने के लिए उत्तर कोरिया के हजारों सैनिकों को मैदान में उतार दिया है।
इससे भड़के अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने यूक्रेन को लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलों का इस्तेमाल करने की अनुमति दे दी। इसके बाद यूक्रेन ने अमेरिकी और ब्रिटिश मिसाइलों की मदद से रूस पर कई हमले किए हैं। इसके जवाब में सबसे ज़्यादा परमाणु बम रखने वाले रूस ने अपने एटमी प्रिंसिपल्स में बदलाव किया है। रूस ने पहली बार लंबी दूरी तक मार करने वाली अंतर महाद्वीपीय मिसाइल का इस्तेमाल यूक्रेन में किया है। रूसी हमले की आशंका को देखते हुए यूक्रेन में कई देशों ने अपने दूतावास बंद कर दिए हैं। बदले हालात में तीसरे विश्व युद्ध का खतरा मंडराने लगा है। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएँ और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।